पहली बार देश के नगदी संकर से जूझने पर सीम उपेश बगेल ने केंडर सरकार पर निशाना सादा है और उने भारतियों जुनता परड़ी पर जुनता को मूल मुद्धों से भटका कर अन्ने मुद्धों पर बात करने का आरोप लगाया सीम उपेश बगेल ने कहा है कि भाष्पा आर्थिक और जुनता के मुद्धों पर कभी बात नहीं करती चुना बेवी पांच साल के उपलब्धियों के अधार पर वोट नहीं मांगे वो कभी पुलवामा तो कभी बाला कोट की बात करती रही अभी भी जो मुल मुद्धे हैं उससे हटकर अन्य मुद्धों पर बात हो रही है आर्थिक मुद्धों पर जनता के मुद्धों पर भारती जनता का पार्टी कभी बात नहीं करते और चुनाओं में भी देखें कि वो पांस साल की उकलब्धियों का अधार पर वोट नहीं मांगे वो कभी पुलवामा और कभी बाल कोट की बात करते रहे तो ये इस प्रकार से अभी भी जो मुल मुद्धे हैं उससे हटाकर अन्य मुद्धे पिकल जैसे कि दमरम जी के गिरफतारी हुई है वो यही है कि मुल मुद्धे के हटाकर दिन भर लोगों को वही परोस जाए दिखाया जाए वही बताया जाए तो कब तक के लोगों के ध्यान हटाए सकते हैं